Hello everyone, central government university से टीचिंग पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट है। ये recruitment professor, associate professor and assistant professor के लिए है। यहाँ पर रिक्रूटमेंट परमानेंट बेसिस पे होगी, तो सारे rule regulation, salary, eligibility criteria सारे यूजीसी के नॉर्म के अकॉर्डिंग रहेगी। यहाँ पर कैंडिडेट को ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों तरह से अप्लाई करना है। टोटल 14 डिपार्टमेंट है जिसमें कि Vacancy है। तो इस रिगार्डिंग फुल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी। आप यहाँ कैसे अप्लाई करेंगे, कौन कौन से डिपार्टमेंट है, किस डिपार्टमेंट में कितनी सीट है, इस रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाएगी। तो वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए हुए देखें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपका मिस ना हो।
हेलो गाइस, मैं कविता कुसुम अपने इस YouTube channel Kavita Higher Edu.Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइज, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको PhD admission notification and teaching post, assistant professor, associate professor and professor recruitment से related update all over India से मिलेंगे। साथ ही एजुकेशन सब्जेक्ट से अगर आप यूजीसी नेट, सेट या पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप अदर सब्जेक्ट से पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो रिसर्च मेथोडोलॉजी की प्रिपरेशन आप यहाँ से कर सकते हैं। तो गाइज, अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूं तो उसकी इमीडिएट नोटिफिकेशन आपको मिले, आप उसे इमीडिएट देख पाएं। और अगर आप पहले से सब्सक्राइब हैं तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कोई क्वेरी हो तो कमेंट करें।
गाइस, वीडियो को कंटिन्यू करते हुए इस एडवर्टाइजमेंट की डिटेल को देखते हैं। इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी से ये टीचिंग पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट है। इस यूनिवर्सिटी को नैक के द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेड मिला हुआ है। ये एक नेशनल यूनिवर्सिटी है। यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट के जॉब पोर्टल को आपको ओपन करना है। देन आप इस पेज पर जाएंगे, स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट मिलेगा, देन लेटेस्ट मिलेगा एंड उसके बाद आपको 14 के डेट में एक नोटिफिकेशन मिलेगी, एडवर्टाइजमेंट फॉर टीचिंग पोस्ट। इसे आप ओपन करेंगे, इसे आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर जाएंगे। ये आपका आएगा advertisement for teaching post. Advertisement for teaching post professor, associate professor and assistant professor के लिए ये 15 के डेट में आई है। मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया शो हो रहा है यहाँ पर Professor के लिए, ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है Associate Professor के लिए एंड ये मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशन है for the post of assistant professor के लिए। तो आप जिसके लिए अप्लाई करेंगे उसकी डिटेल को आप देख लेंगे। ये इसकी एडवर्टाइजमेंट है, इसे ओपन करके हम लोग देखते हैं। Eligibility condition, the minimum eligibility condition shall be as per UGC regulation 2018 and other regulatory bodies. यहाँ पर है NCTE, MCI etcetera. यहाँ इन रेगुलेटरी बॉडीज के रूल रेगुलेशन को फॉलो करेगी एंड इसके साथ कोई एडिशनल रिक्वायरमेंट हो तो उसके लिए जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई करेंगे एंड जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लेंगे। And the applicant who had applied to the same post in respondent to the preceding advertisement issued by the university need to apply refresh. तो अगर पहले कोई कैंडिडेट अप्लाई कर चुके हैं सेम पोस्ट के लिए तो यहाँ पर उसे फिर से अप्लाई करने की नीड है।
ये लिंक दिया हुआ है, इस लिंक से आप सारी डिटेल को देख सकते हैं। यहाँ ऑनलाइन एप्लीकेशन 15 अक्टूबर 2023 से 15 नवंबर 2023 तक होगी। एंड अप्लाई करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म की हार्ड कॉपी को यूनिवर्सिटी में सेंड करनी है। सेंड करने के लिए यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, इस एड्रेस पर आपको सेंड करनी है थ्रू रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट ऑन बिफोर 20 नवंबर 2023। तो 20 नवंबर 2023 ऑन बिफोर आपके एप्लीकेशन फॉर्म यूनिवर्सिटी में रिसीव हो जानी चाहिए। एंड एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपके सारे डॉक्यूमेंट को सेल्फ अटेस्टेड करके इनक्लोज करने। Online application are invited from eligible candidate in the prescribed application form for appointment to the teaching post of professor, associate professor and assistant professor on direct recruitment basis in various department. यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी, it means यहाँ पर कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बेस पर कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। डिपार्टमेंट एंड वैकेंट सीट को देख लें तो सबसे पहले डिपार्टमेंट है आपका स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज, जिसमें Professor के लिए इंग्लिश में एक सीट है पीडब्ल्यूडी के लिए एंड उर्दू में एक सीट है एसटी के लिए। Then associate professor, associate professor के लिए इंग्लिश में एक सीट है अनरिजर्व के लिए, उर्दू में एक सीट है एससी के लिए एंड एक सीट है ओबीसी के लिए। Assistant professor के लिए कोई सीट नहीं है। सेकेंड है स्कूल ऑफ साइंस, जिसमें Professor के लिए बायोकेमिस्ट्री में एक सीट है एसटी कैंडिडेट के लिए, केमिस्ट्री में एक सीट है ओबीसी के लिए, मैथमेटिक्स में एक सीट है अनरिजर्व के लिए, फिजिक्स में एक सीट है एससी के लिए, स्टेटिक्स में एक सीट है ओबीसी के लिए। स्कूल ऑफ साइंस में Associate Professor के लिए बायोकेमिस्ट्री में एक सीट है एसटी के लिए एंड assistant professor के लिए एक सीट है जियोलॉजी में पीडब्ल्यूडी के लिए। Then school of health science में Professor के लिए हेल्थ साइंस में एक सीट है अनरिजर्व के लिए, नर्सिंग के लिए एक सीट है एससी के लिए। Then school of health science में Associate Professor के लिए एक सीट है हेल्थ साइंस में ओबीसी के लिए, assistant professor के लिए कोई सीट नहीं है। स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में Professor के लिए कोई सीट नहीं है, Associate Professor के लिए सीट नहीं है। स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में Professor के लिए कोई सीट नहीं है, Associate Professor के लिए सीट नहीं है। Assistant professor के लिए एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स एंड एक्सटेंशन में एक सीट है ओबीसी के लिए। स्कूल ऑफ लॉ में Professor के लिए एक सीट है अनरिजर्व के लिए and assistant professor associate professor के लिए कोई सीट नहीं है। School of journalism and new media studies में Professor के लिए एक सीट है अनरिजर्व के लिए, Associate Professor के लिए कोई सीट नहीं है एंड यहाँ पर एससी के लिए एक सीट है, ओबीसी के लिए एक सीट है। School of gender and development studies में Professor के लिए कोई सीट नहीं है, Associate Professor के लिए एक सीट है अनरिजर्व के लिए, assistant professor के लिए कोई सीट नहीं है। And school of tourism hospitality service sectoral management में Professor के लिए एक सीट है एसटी में, Associate professor के लिए एक सीट है ओबीसी में, assistant professor के लिए कोई सीट नहीं है। School of interdisciplinary and transdisciplinary studies में Professor के लिए एक सीट है ओबीसी में, एनवायरनमेंट स्टडीज में, एंड Associate Professor के लिए एक सीट है अनरिजर्व के लिए, एंड assistant professor के लिए एनवायरनमेंट स्टडीज में एक सीट है एससी के लिए। स्कूल ऑफ सोशल वर्क में Professor के लिए एक सीट है अनरिजर्व के लिए, Associate Professor के लिए एक सीट है ओबीसी के लिए, एंड assistant professor के लिए सीट नहीं है। Then school of foreign language, इसमें Professor के लिए सीट नहीं है, Associate Professor के लिए एक सीट है एससी में, assistant professor के लिए सीट नहीं है। School of translation study and training में Professor के लिए एक सीट है ओबीसी के लिए, यहाँ पर कोई सीट नहीं है। School of performing and visual art में Professor Associate Professor के लिए कोई सीट नहीं है एंड assistant professor के लिए एक सीट है ओबीसी में। इस तरह से गाइज यहाँ पर टोटल 14 डिपार्टमेंट है जिसमें कि professor, associate professor and assistant professor के लिए Vacancy है। आप जिस डिपार्टमेंट में फिल करेंगे उसकी कैटेगरीज में क्या सीट है ये देख लेंगे। ओके गाइज, आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल होगी। यूनिवर्सिटी की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप सबको डाउनलोड करके देख लेंगे। अगर आप यहाँ पर एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए तो ज़रूर करें। अगर कोई दिक्कत आती है अप्लाई करने में तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और इस तरह के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.